गुड मॉनिंग बच्चो बच्चो इस वीडियो में हम 12 वे क्लास की पाठे पुस्तक अंतरा भाग दो के आठमे लेसन को देखेंगे और आठमा लेसन जो हमारा वो मलिक मुहमाद जैसी से संबंद दीते हैं मलिक मुहमाद जैसी भक्तिकाल के सूफी कावेधारा के प्रते निधे कवी हैं और ये बहुत महत्पूर्ण कवी हैं सूफी कावेधारा के और इनको आपकी स्लेबस में सामिल किया गया है इस वीडियो में हम मलिक मुहमाद जैसी के जीवन परिचयों पर चर्चा करेंगे इससे आपको फिर मलिक मुहमाद जैसी के जीवन परिचे को समझने में बहुत आसानी होगी। तो सबसे पहले हम आते हैं हिंदी साहित्ति का जो इतिहास है उसको कितने कालों में विभाजित किया गया इस चीज को हम देख लेते हैं। तो हिंदी साहित्ती का जो इतिहास है वो लगबग 1000 साल का इतिहास है और इसको हम 4 कालों में विभाजित करते हैं पहला काल है हमारा आधिकाल, दूसरा भक्तिकाल, तीसरा रीतिकाल और चौथा आधुनिक काल है और इन कालों के अंतरगत भी अलग अलग तरह की कावे धाराएं विक्सित हुई अलग तरह की रचनाय लिखी जाती रही जैसे आधी काल में 5 तरह की कावे धाराएं देखने को मिलती हैं भक्तिकाल में चार तरह की हैं, रितिकाल में तीन तरह की कावेधाराएं विक्सित हुई और आधुनिकाल में भी लगभग 6-7 प्रकार के कावेधाराएं विक्सित हुई कावेधारा ये रचना को हम divide कैसे करते हैं तो इनकी जो प्रविर्थियां होती है समय के साथ साहित्य के सरूप में बदलाओ आता जाता है साहित्य के विशेवस्तु में बदलाओ आता जाता है जिसके कारण हम उसको अलग-अलग केटेगरी में divide कर देते हैं अब हम यहां बेसिकली जो चर्चा करेंगे वो हम भक्तिकाल की करेंगे क्योंकि हमारे जो कवी हैं मलिक मुहमद जैसी वो भक्तिकाल के ही कवी हैं भक्तिकाल जो है वो चार काविधाराओं में विभाजित किया गया है पहला जो हमारा पहली काविधारा है हमारी संत काविधारा दूसरी सूफी काविधारा तीसरी राम भक्ति काविधारा और चौथी काविधारा है कृष्ण भक्ति काविधारा अब इनके जो सबसे प्रमुक या प्रतिनिधी कवी हैं सबसे महतपूर कवी है इन चारो कावेधाराओं के उनको भी देख लेते हम जैसे संत कावेधारा के जो प्रतिनिधी और सबसे महतपूर कवी हैं वो कबीर जी हैं इनका नाम आप सभी ने सुना होगा तो कबीर जो है वो भक्तिकाल की कवी है और भक्तिकाल में भी संत कावेधारा के कवी है इनको हम इसलिए संत कबीर भी कहते हैं क्योंकि ये एक संत भी थे और एक समास सुधारक भी थे ये दूसरी जो महतपूर कावेधारा है वो है सूफी कावेधारा सूफी काविधारा में मलिक मुहमद जैसी इसके सबसे महतपूर कवी हैं जिनके बारे में हम अभी पढ़ेंगे और जो आपके सलेबस में भी है तीसरी महतपूर काविधारा है रामभक्ती काविधारा और इनके सबसे महतपून कवी हैं तुलसीदास जिन्होंने रामचरित मानस की रचना की थी तो रामभक्ति काविधारा में जितने भी रामभक्त थें जिन्होंने रामजी को केंदर में रखके अपनी रचनाई या कविताई लिखी वे सारे कवी जो हैं वो राम भक्ति कावेधारा के अंतरगत आते हैं ऐसे ही सोड़ दास हैं सोड़ दास जो है वो कृष्ण भक्ति कावेधारा के प्रमुख कवी है तो कृष्ण भक्ति कावेधारा नाम से ही पता है तो कृष्ण को केंदर में रखे जितने भी कवियों ने अपनी कविताएं लिखी हैं, वे सभी कवी जो हैं, वो कृष्ण बभक्ति कावेधारा के अंतरगत आते हैं, अब हम आते हैं सूफी कावेधारा के, पर क्योंकि हमारा टॉपिक यही है, तो सूफी कावेधारा जो है, इसका एक दूसरा नाम भी है, वो नामे प्रेम आश्रई कावेधारा, प्रेम आश्रई कावेधारा मतलब जो प्रेम पर आश्रित है, मतलब इसमें प्रेम को बहुत अधिक महत्व दिया गया है, तो सूफी कावेधारा का दूसरा नाम क्या है, प्रेम आश्रई कावेधारा, मलिक मुहम्मद जैसी किस धारा के कवी हैं सूफी कावे धारा के कवी हैं और इनकी सबसे महत्पूर रचना कौन सी है पदमावत पदमावत इनकी सबसे महत्पूर रचना है जिसके कारण ये पूरे देश में पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं और पदमावत के अधार पर इसमें राजा रतंसिन और रानी पदमावती के संपूर्ण जीवन को दिखाया गया है और इसी मैसे लगवग 4-5 छंद आपके सलेवस में लगे हैं जिसका टाइटल दिया गया है बारह मासा बारह मासा जो है वो पदमावत के 4-5 छंदों का एक विशय है जो आपके सलेवस में एड़ किया गया है तो बारह मासा का मतलब है बारह महीने बारह का मतलब आप सबको पता है बारह और मासा का मतलब है महीने मतलब बारह महीने तो ये आपके सलेवस में है बारह मासा अब आपको पता लग गया होगा कि बारह मासा जो है वो कहां से लिया गया, पदमावत से लिया गया, और पदमावत किस की रचना है, मलिक मुहम्मद जैसी की रचना है, मलिक मुहम्मद जैसी किस धारा की कभी है, तो सूफी काविधारा की कभी है, और सूफी काविधारा किस काल के अंतरगत आता है, तो सूफी काविधारा भत् लग गई तो आप जीवन परीचय में चार से पाँच लाइन बड़ी ही आसानी से लिख सकते हैं अब हम आते हैं अपने सेकंड पॉइंट पर वो है हमारा सूफी कवीओं की विशेस्ता हैं अब हमें ये तो पता लगया कि सूफी कवी किस धारा की कवी है या किस काल की कवी है अब हम ये देख रहें तो उनकी विशेस्ताएं क्या थी जिसके कारण वो अन्य कावेधाराओं की कवियों से अलग हुए तो इस धारा के कवियों ने ईश्वर से मिलने का आधार प्रेम को माना है जो मैंने आपको पहले भी बताया कि इस धारा का दूसरा नाम ही प्रेम आश्रेई कावे धारा है जो प्रेम पर आश्रित है तो इन्होंने इश्वर से मिलने का आधार क्या माना प्रेम को माना तो ये इनकी सबसे महत्पूर्ण विशेष्ता है दूसरी महत्पूर्ण विशेष्ता कौन सी है इस कावे में विरह और रूप सौंदरे का उच्च कोटी का वर्णन है या इसमें विरह और रूप सौंदरे का वर्णन उच्च कोटी का है कि शिंगार रस होता है और शिंगार रस के भी दो भाग होते संयोग सिंगार और वियोग सिंगार में जिसमें नायक नायका साथ रहते हैं एक दूसरे को देख सकते हैं और वियोग सिंगार का मतलब जब नायक और नायका एक दूसरे के सामने ने रहते हैं उनसे दूर रहते ह या उनसे मिलने के लिए शंगर्स रत रहते हैं तो ये विरह की अवस्था होती है तो सूफी कवियों ने अपने कविता में विरह के उत्कृष्ट रूप को दिखाया है कैसे नाइका या नायक एक दूसरे से मिलने के लिए कितना शंगर्स करते हैं कितने परिशान रहते हैं इसमें दिखाई गई है, बहुत ही उच्च कोटी की दिखाई गई है, और रूप संदरे मतलब इसमें नाइका की रूप संदरे का बहुत ही उत्कृष्ट वर्णन किया गया, उनके संदरे का बहुत ही उच्च कोटी का वर्णन हमें इनमें मिलता है, तो सुफी कावे धारा क दो विशेशता है विरह की वियोग शिंगार जुए या विरह का उच्चकोटी का वर्णन है दूसरा रूप संदरे का वर्णन भी उच्चकोटी का है तीसरी महतपूर्ण विशेष्ता क्या है कि इस धारा की कवियों ने भारतिय लोक जीवन में प्रचलित कहानियों को अपनी रचनाओं का आधार बनाया अब सूफी कवी जो थे वो क्या थे? मुसलिम कवी थे यह मुसलमान कवी थें सूफी कवी लेकिन उन्होंने क्या किया कि भारतिय लोक जीवन भारतिय जनमानस में जो हिंदू कहानिया प्रचलित थें हिंदू धर्म की जो कहानिया प्रचलित थें उनको अपनी रचनाओं का आधार बनाया उन्हीं कहानियों के बेज़ पिंहोंने अपनी रचनाई की भार्ती लोग जीवन में प्रचलित कहानियों को अपनी रचनाओं का आधार बनाया साथ ही भार्ति भाषा जैसे कि इस धारा की कव्यून की भाषा अवधी थी अवधी जो है वो अयोध्या के आसपास की भासा है तो अवधी भासा में थे मुसल्मान उर्दू में भी रचना कर सकते थे फार्सी में भी कर सकते थे अर्बी में भी कर सकते थे लेकिन इन्होंने अवधी भासा में अपने रचनाई लिखे हैं तो सारा जो सूफी कावे है व कि सूफी कावे जो है वो सारा प्रबंधात्मक है मुक्तक नहीं अब प्रबंधात्मक किसे कहते है और मुक्तक किसे कहते है ये भी मैं आपको बता देता हूँ मुक्तक उसे कहते हैं जो अपने आप में मुक्त हो जैसे कबीर के दोहे आप पढ़ते हो वो दो लाइन में ही पूरी कहानी कह देते हैं जो भी उन्हें संदेज देना होता है जो भी देना होता है दो लाइन में होता है उसके आगे पीछे कोई कहानी नहीं होती और प्रबंध अध्यायों में बाल कांड़, युद्ध्या कांड़, किसकिंदा कांड़, सुंदर कांड़, लंका कांड़, ठीक है, तो अलग-अलग कांड़ों में, अलग-अलग अध्यायों में विभाजित होके राम जी के संपूर्ण जीवन को उसमें दिखाया गया है, तो ये प्रबं प्रबंधात्मा को कावे है और महा कावे है वो भी क्योंकि उसमें राजा रतन सेन के आरंब से लेकर अंत तक की पूरी कहानी उसमें दे गई है तो सुफी कविओं की सबसे बड़ी विशेष्टा क्या थी जितने भी सुफी कवी थे सबने प्रबंधात्मा कावे ही लिखा है महा कावे ही लिख्या, उन्होंने मुक्तकों में रचना नहीं की, ठीक है, तो ये जो पांच विशेस्ता हैं, ये सूफी कवियों की विशेस्ता हैं, और यही सारी विशेस्ता हैं, वो हमें मलिक मुहमद जैसी की रचनाओं में भी देखने को मिलती हैं, अब हम आते हैं, मलिक मुहमद जैसी का जनम अमेठी में हुआ था और अमेठी के पास एक जायस नाम का नगर है उसमें इनका जनम हुआ था तो जायस नाम की नगर की कारण ही इनके नाम के पीछे जायसी लगने लगा इनका जो असली नाम था हूँ था मलिक मुहमद और जायस नगर में जनम होने के कारण इनका नाम जैसी भी पढ़ गया तो मलिक मुहमद जैसी उत्तर प्रदेश के अमिठी में इनका जनम हुआ था इसी कारण वे जैसी भी कहला हैं वे अपने समय के सिद्ध और पहुंचे हुए फकीर माने जाते हैं ये बहुत बड़े सिद्ध फकीर भी माने जाते हैं अपने समय के उन्होंने सयद अश्रफ और शेख बुरहान का अपने गुरूं की रूप में उलेह किया हैं इन्होंने अपनी रचनाओं में अपने गुरू के जो नाम बताएं वो कौन कौन से बताएं, एक बताएं सयद अश्रफ और सेख बुरहान, इन दोनों को इन्होंने अपना गुरू बताया है, अब जैसी सूफी प्रेम मारगी शाखा के सर्फदेश्ट कभी माने जाते हैं, जो मैंने आपको बताया कि किस कावेधारा के ही है, सूफी कावेधार के या प्रेम आश्रेई कावेधारा के सर्फदेश्ट कभी माने जाते हैं, उनकी पदमावत, प्रेमाख्यान, परंपरा का सर्फदेश्ट प्रबंध कावे, उनकी रचना प्रेमाख्यान, मतलब प्रेम का आख्यान है, प्रेम की जो कथा है, उस परंपरा का यह जो पदमावत इसमें क्या है यह भाड़ती लोग कतह पर आधारित जो मैंने आपको बताया कि सूफी कवी क्या करते थे भाड़ती लोग जनमानस में जो कतहें परचलित थे उसके अधार पे वो प्रबंधकावे लिखते थे तो यहाँ वही बताये गया है कि भाड़ती ल प्रेम कहानी और चितोड की राजा राजिस्थान में वहां की राजा रतन सेन के प्रेम की कथा है। इस प्रकार इसका वंडन किया है कि लौकिक कहानी होते हुए सांसारिक प्रेम कहानी होते हुए भी वो इश्वरी सत्ता से मिलने का एक मार्ग बताती है कि हम इश्वर को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। के लिए बहुत शंगर्स करता है। तो यह कहानी एक तरह से लौकी कहानी होते हुए भी इश्वरी कहानी के रूप में बदल जाती है। यह कला मलिक मुहमद जैसी की है। इस वर्णन में रहस्य का गहरा पुट भी मिलता है। प्रेम का यह लोगधर्मी शरूप मानव मात्र के लिए प्रेणना दाई है। अब प्रेम का यह जो लोगधर्मी शरूप इन्होंने दिखाया है कि प्रेम पुरुवक रहना हर संसार में जितने भी चीजें हर चीज के साथ जीव, जन्दू, पशुपक्स, सब के साथ प्रेम से रहना यह सारी चीजें हमें यह मलक मुहम्द जयसी की रचना पदमावसस से हमें यही प्रेणना मिलती, यही सीखने के लिए, सीख हमें इसमें मिलती है। अब ये जो रचना है ये फार्सी की मसनवी शैली में रचित है फार्सी की एक शैली है फार्सी भासा की मसनवी शैली मसनवी शैली में क्या होता है कि महा कावे के आरंब करने से पहले जब उसे लिखना इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले ईश्वर ईश या पैगंबर की इ इस्तुति के लिए लिखे जाते हैं, तो यही शैली क्या कहलाती है, मसनवी शैली कहलाती है, और मसनवी शैली किश भासा की शैली है, यह फार्सी की मसनवी शैली में रचित यह कावे, यह कावे मतलब पदमावत, पदमावत भी मसनवी शैली में रचित है, तो फार्सी की मसनवी सैलि में रचित पडमावत की कथा सरगो या अध्यायों में बटी हुई नहीं है जैसे मैंने आपको बताए राम चरित मानस अनेक अध्यायों में विभाजित है बाल कांड है, अयुद्धा कांड है, लंका कांड है, सुंदर कांड है, अरण्य कांड है, लेकिन पत्मावज्य वो अलग-अलग अध्यायों में नहीं बटी हुई है, ये सिधे स्टार्ट होती है और अंत तक एक ही उसमें चलती जाती है, अलग-अध्यायों में नहीं बटी हुई है और यह कथा बराबर चलती रहती है इस्थान इस्थान पर शीर्षक की रूप में घटनाओं और प्रसंगों का उलेख अवश्य है अब कुछ-कुछ जगहें पर क्या होता है कि घटनाओं के अधार पर ही उपर टाइटल दे दिया गया है शीर्षक मतलब टाइटल हो अब इसमें इन्होंने दोहा और चौपाई जो की छंद है आपने चंद में पढ़ा होगा तो दोहा और चौपाई को एक साथ रखके इस कावे की रचना किये भाशा उनकी ठेठ अवधी है जो की मैंने आपको बताया कि अवधी जो है वो अयोध्या के आसपास की भाशा है तो अवधी भाशा में इन्होंने ये महा कावे रचा है कावे शैली अत्यंत प्रोड और गंभीर है जैसे की कविता का आधार लोक जीवन की व्यापक अनुभव है अब उनकी कविता का आधार क्या लोक जीवन जो अयोध्या के आसपास का या भारत के जो लोक संस्कृति ये भारत की अपनी संस्कृति जो है उसका उन्हें व्यापक अनुभव था तो ये सारा अनुभव उन्होंने अपने महा कावे पदमावत में अच्छी तरह उसका प्रियोग किया उसको डाला है उनके द्वारा प्रियोक्त उपमा रूपक जो अलंकार हैं लोकोक्तियां कि पूरी कावे भाषा पर ही लोक संस्कृति का प्रभाव है तो इन्होंने जो भाषा मुहावरे लोकोक्तियां इन सबके उपर अलंकारों पर इन सबके उपर किसका प्रभाव है लोक संस्कृति का लोक संस्कृति कहां इसमें कथा कहां की है मैंने आपको पता है इसमें र इत्तार पर बदलते जाते हैं राजिस्थान में में अलग मैं किया हरियामन में अलग महावरों का प्रयोग होता होगा तो मलिक मुहमद जैसे कि जो कला kangar है वो यह कि राजिस्थान की कथा का वंडन करते हुए उन्होंने राजिस्थान के ही अर्या या अयोध्या के तो इससे एक असंगतता दिखती है उसमें हमें ठीक से वो नहीं लगता कि समझ नहीं आता अब इसमें सारी चीजे जो है वो राजिस्थान की तो हमें लगता है कि जो मलिक मुहमद जैसी थे उनको राजिस्थान की लोक संस्कृति का कितना कितनी गहरी उनको जानकारी थी, जो उनके पूरे महा कावे पे इसका प्रभाव दिखाई देता है, तो उनकी पूरी कावे भाषा पर लोक संस्कृति का प्रभाव है, जो उनकी रचनाओं को नया आर्थ और सौंदर्य प्रदान करता है, सौंदर्य मतलब सुंदर्ता, तो उनके पूरे महा और उसका प्रभाव सारा हमें जो पदमावत है उस पर देखने को मिलता है अब इनकी प्रमुक रचना है पदमावत जो कि आपको पता ही है अखरावट आखरी कलाम ये तीन इनकी सबसे महत्पून रचना है इससे आप याद कर लें अगर ये तीनों आप पेपर में लिख दे हैं जिनमें पदमावत उनकी प्रसिद्धी का प्रमुक आधार है मैंने बताया आपको कि किस के कारण किस रचना के कारण किस महा कावे के कारण जो मलिक मुहमद जैसी हैं बहुत फेमस हैं तो वह है पदमावत और पदमावत के बेश पर ही आप ने ये महा कावे पढ़ा न आफ इस video में हमने मलक मुहमद जiała सी जीवन परीचे के बारे में चर्चा किया अगर आपको कुछ भी समझ नाया हो आप मुझे फोन पर बात कर सकते हैं गूरूप में आप कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के अंत में भी आप जो नीचे comment box है, वहां भी comment कर सकते हैं, आपको reply मिल जाएगा हर जाएगा, फोन करके आप discuss कर सकते हैं, जो भी आपकी query हो, आप उसे लिख लिए ना, जब भी आपके पास time हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं, और next वीडियो में बच्चों हम इनक के एक reading ले लेंगे, तो आपको काफी चीजे समाज आ जाएंगे,